Hello friends, welcome to I study. SSC staff selection commission की ओर से एक एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था। ये जो एग्ज़ाम है आईएमडी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के अंडर में एक पोस्ट आती है आप लोगों की साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट के लिए एग्ज़ाम सक्सेसफुली कंडक्ट करवाया गया था। ये एग्ज़ाम फोर्टीन ऑफ दिसंबर से लेकर के सिक्सटीन ऑफ दिसंबर के बीच कंडक्ट करवाया गया था और आप लोगों की जो आंसर की है वो भी जारी कर दी गई है। आंसर की जारी होने के बाद से मैक्सिमम कैंडिडेट के मन में ये डाउट आ रहा था कि सर इसका जो एग्ज़ाम है कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट अपीयर हुए हैं और कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट को एग्ज़ाम देने के लिए बुलाया गया था। तो ये एक RTI फाइल की गई थी और इस RTI में क्या क्या क्यूरी थी आप लोग देख सकते हैं। I want to know the how many candidate appear, means इसमें ये पूछा गया कि कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट अपीयर हुए हैं जो एमडी का एग्जाम हुआ है फोर्टीन ऑफ दिसंबर से लेकर के सिक्सटीन ऑफ दिसंबर के बीच। ये RTI अट्ठारह दिसंबर को फाइल की गई थी और इसका जो रिप्लाई है वो एसएससी ने दे दिया है। क्या रिप्लाई आया है मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ, आप लोग जूम करके देख सकते हैं, मैं आप लोगों को पढ़कर भी सुना देता हूँ। It is inform that the total दो लाख इकतालीस हज़ार दो सौ छिहत्तर कैंडिडेट आप लोगों के शेड्यूल किए गए थे जिनका एग्जाम कंडक्ट करवाना था। कितने थे? दो लाख इकतालीस हज़ार दो सौ छिहत्तर कैंडिडेट शेड्यूल किए गए थे जिन कैंडिडेट का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था। उसके बाद से जो नंबर ऑफ कैंडिडेट जो अपीयर हुए हैं वो आप लोग देख सकते हैं। नंबर ऑफ कैंडिडेट अपीयर हुए हैं एक लाख एक हज़ार एक सौ साठ कैंडिडेट। कितने? एक लाख एक हज़ार एक सौ साठ कैंडिडेट अपीयर हुए हैं। और जो शेड्यूल किए गए थे दो लाख इकतालीस हज़ार दो सौ छिहत्तर कैंडिडेट शेड्यूल किए गए थे। अब आप लोग चेक कर सकते हैं जो अप्रोक्स आप लोगों की अटेंडेंस देखने को मिली है वो लगभग लगभग चालीस परसेंट के आसपास आप लोगों की अटेंडेंस देखने को मिली है। तो कट जो आप लोगों की अटेंडेंस है बहुत ही कम है। कट ऑफ की एनालिसिस ऑलरेडी मैंने कर दिया कि कितने कट ऑफ वाले कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा। बस यही अपडेट थी। एक, एक अपडेट और देता हूँ आप लोगों को। एक RTI मेरे द्वारा फाइल की गई है, जो उस RTI में मैंने जो आईएमडी से पूछा मैं आप लोगों को बता देता हूँ। उसमें मैंने पूछा कि एसएससी में जो सब्जेक्ट वाइज है, जैसे कि मान लीजिए फिजिक्स और मैथमेटिक्स में कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट अपीयर हुए हैं, उसी तरीके से जो कंप्यूटर साइंस में कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट अपीयर हुए हैं, देन आप लोगों का इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन है। उस RTI में मैंने पूछा इनसे जो आप लोगों के subject wise number of candidate जो अपीयर हुए हैं, उसका रिप्लाई अभी नहीं आया है। मोस्ट प्रोबेबली दो तीन दिन में उसका भी रिप्लाई आ जाएगा। जैसे ही वो रिप्लाई आ जाएगा वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। अगर आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आती है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जैसे ही RTI का रिप्लाई आ जाएगा वो हाई स्टडी चैनल से आप लोगों को सबसे पहले मिल जाएगा। बस यही थी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.